हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं इंद्रजीत और आप लोगों का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो में ABHA health ID card बनाना सीखेंगे। तो आपने भी वैक्सीनेशन लगवा ली है या फिर नहीं लगवाई है, या फिर फर्स्ट डोज सेकंड डोज जो भी लगवाए है, आप इस WEBSITE पर आकर के अपनी जो ABHA Health ID card है वो बना सकते हैं। ABHA Health ID card बनाने से आपको बहुत सारा बेनिफिट आपको मिलने वाला है। तो फ्रेंड्स, अगर आप ABHA Health ID card बना लेते हैं तो जो भी बीमा है और जो भी गवर्नमेंट से मिलने वाली सुविधाएं हैं वह आपकी फैमिली को और आपको मिलने वाली है। तो ABHA Health ID card बनाने के लिए मैंने कोविन की ऑफिशियल WEBSITE ओपन कर रखी है। WEBSITE के LINK डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां जा कर के आप ABHA Health ID card बनाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जैसे LINK ओपन करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा फ्रेंड्स कि सबसे नीचे आपको यहाँ पर मिलेगा ABHA Health ID and its benefits. Okay, यहाँ पर आपके सामने दो वीडियो शो होते हैं और किस तरह से आपको बेनिफिट मिलने वाला है यहाँ पर बताया गया है। तो आप इस वीडियो के माध्यम से आप जान सकते हैं कि आपको बेनिफिट किस तरह से, ओके, हॉस्पिटल का जो बेनिफिट है आपको किस तरह से मिलने वाला है। ओके, तो यहाँ पर दो वीडियो शो होते हैं, इन दो वीडियो को आप क्लिक करके देखिए और इन वीडियो के माध्यम से आप समझ सकते हैं कि आपको किस तरह से फ़ायदा मिलने वाला है। तो हम ABHA Health ID card generate करने के लिए हम यहाँ पर एक ऑप्शन हमारे सामने आता है, क्लिक here now मोर, इस वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे और अपनी जो हेल्थ आईडी कार्ड है वो जनरेट करेंगे। जैसे हम क्लिक करते हैं तो हमारे सामने ऑफिशियल इसकी WEBSITE आती है और यहाँ पर स्पष्ट देख सकते हैं, please note health ID has now been renewed your Ayushman Bharat health account. जैसे ही हम ये हेल्थ आईडी कार्ड बना लेते हैं, ABHA Health ID card बना लेते हैं, तो हमारा जो रजिस्टर है वो Ayushman Bharat योजना में हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पर जो भी Ayushman Bharat का जो भी बेनिफिट है वो हमें इस ABHA Health ID card के माध्यम से मिलने वाला है। Ayushman Bharat health accounts देख सकते हैं। अब हमें हेल्थ आईडी कार्ड बनाने के लिए यहाँ पर एक ऑप्शन आता है क्रिएट your ABHA now, इस वाले ऑप्शन पर हम क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो हमारे सामने दो तरीके से जो आईडी कार्ड है वो बनाने के दो तरीके आपके सामने आते हैं। आप आधार के थ्रू भी डायरेक्ट बना सकते हैं, ओके, अपना आधार नंबर दर्ज करेंगे, ओटीपी दर्ज करेंगे, फिर उसके बाद मोबाइल नंबर दर्ज करेंगे और उसके बाद ओटीपी दर्ज करेंगे और आपकी जो Abha health ID card है वो जनरेट हो जाएगी। एक यहाँ पर दूसरा तरीका दे रखा है, ड्राइविंग लाइसेंस के थ्रू भी आप बना सकते हैं। तो हम आपको जनरल जो अपना जो आधार कार्ड है इसके थ्रू हम अपना जो हेल्थ आईडी कार्ड है वो बनाना ही सीखेंगे। तो फर्स्ट ऑप्शन हमारे सामने आधार का है, तो इस आधार वाले ऑप्शन ऑप्शन पर आप सिंपल सा क्लिक कर देंगे। सबसे पहले हम इस आधार से जुड़े मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजेंगे, तो आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर दर्ज कर देना है। ओके, आधार नंबर दर्ज करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आता है I am agree, मैं सहमत हूँ, और यहाँ पर चेक बॉक्स वाले ऑप्शन पर आप इस प्रकार से क्लिक करेंगे। ओके, जो आपका जो आधार नंबर है वह एंटर करने के बाद और उसके बाद हम सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। अब हमने जो आधार के थ्रू जो ओटीपी है वह सेंड कर रखा है और ओटीपी हमने एंटर कर दिया है। अब सबमिट बॉक्स पर हम क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद हमारे सामने एक अगला ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर अब हमें अपने मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड करना है। अब हमने मोबाइल नंबर दर्ज करने के बाद जो ओटीपी आया है वह भी दर्ज कर दिया है। अब हम सबमिट बॉक्स पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा जो आईडी है वो ऑलरेडी यहाँ पर बन चुका है, पहले से जनरेट हो चुका है। आप ओके करेंगे तो आपका जो आईडी है वह ऑटोमेटिक आपके सामने आ जाएगा। कुछ इस प्रकार से आप देखेंगे तो यहाँ पर मेरा फ़ोटो शो होगा। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर माय बेनिफिट वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर बेनिफिट नज़र आ सकते हैं, जो भी आपको बेनिफिट मिलने वाला है, या फिर आपको खाली बॉक्स मिल सकता है। यहाँ पर कॉन्ग्रेचुलेशन का हमारे पास एक ऑप्शन आ चुका है, मैसेज आ चुका है, you have successful create your ABHA. तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा जो आईडी कार्ड है ये बन चुका है, देख सकते हैं। और यहाँ पर एक ऑप्शन आता है डाउनलोड आभा कार्ड, और इस कार्ड को आप डाउनलोड कर सकते हैं या फिर निकाल भी सकते हैं। तो जो फ्यूचर में या फिर आपको किसी भी प्रकार से कुछ प्रॉब्लम आती है, ठीक है, आपके स्वास्थ्य हेल्थ के थ्रू आपको कुछ भी दिक्कत आती है तो यहाँ आपको बहुत मदद करेगा यह कार्ड।